अब पढ़ान सांसत अपनों पर ही गुस्सा करने लगे हैं अपनों पर ही बुरा भला कहने लगे हैं तो समझ लो जब कोई अपनों पर ही बुरा भला कहने लगे तो उनका सफाया होने जा रहा है जिस तरीके से पहले दूसे चर्ण में भारती जनता पार्डी पीछे छूट गई थी तीसे चर्ण के आते आते भारती जनता पार्डी का बैलेंस दगमगा गया है और ये तो चौथे चर्ण का चुनाव है बीच कुल बीच का चुनाव है तीन चरंड खतम हो चुके हैं चौता चरंड बिलको लाप का है और इसके बाद तीन चरंड बचे हैं और हमें भरोसा है कि इस बार जो बोट पड़ेगा चौते और पांच में चरंड का भारतिय जंता पार्टी का पूरा का पूरा बैलेंस डगमगा जाएगा मैं देख रहा हूँ कि जो लोग चार सो पार का नादा दे रहे थे चार सो पार का जो लोग नारा दे रहे थे आज जंता के बीश में उनके खिलाफ जो नाराजगी है और जिस तरीके से करोडों लोगों ने बोर्ट डाल करके भारतिय जंता पार्टी को संदेज दिया है वो जो चार सो पार का नारा वो भूल चुके हैं अब चार सो पार नारा दे नहीं पा रहे हैं उनकी हिम्बत नहीं हो रही हैं के वो चार सो पार का नारा दे दे हैं मैं कह सकता हूँ कि इस बार नकेवल बहराईज बरकी बहराईज के आसपास की सभी लोकसभा गौंडा कैसरगंश लखीमपूर धोरारा ये सभी की सभी समाजवादी पार्टी और इंडिया गडवंदन के समर्थन से एतियासिक बोटरों से जीतने जा रही हैं झाल